एयरटेल और Jio दोनों प्रोवाइड करते हैं postpaid SIM की फैसिलिटी, और आप इन दोनों के बीच में एक कंपैरिजन देखना चाहते हो कि भाई एयरटेल के पोस्टपेड में क्या फीचर मिलते हैं, Jio के पोस्टपेड में क्या फीचर मिलते हैं, इन दोनों के प्लान में किसके प्लान बेहतर हैं, किसमें कितना डेटा मिलता है, दोनों का पूरा एक कंपैरिजन देखना चाहते हो और ये जानना चाहते हो कि भाई आपके लिए कौन सा बेहतर होने वाला है या इनमें से कौन सा बेहतर है, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे दोनों के एडवांटेज और डिसएडवांटेज से कि भाई एयरटेल में क्या मिलता है और Jio में क्या मिलता है। स्क्रीन पे हम लोग देखेंगे भाई लेफ्ट में जो एयरटेल की डिटेल्स है और राइट में यहाँ पे Jio की। एडवांटेज से हम स्टार्ट करते हैं। देखो जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें वो मैंने हाईलाइट की हुई हैं। सबसे पहला पॉइंट है एयरटेल में प्रायोरिटी कस्टमर, Jio में भी प्रायोरिटी कस्टमर है। अब इसका मतलब क्या है, देखो एयरटेल और Jio के जो प्रीपेड कस्टमर हैं उनसे बेहतर सर्विस वो बोलते हैं कि हम पोस्टपेड वालों को देंगे। जैसे कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ जाती है, आपको कोई कुछ जानना है, आप कॉल लगाते हो कस्टमर केयर में, वो उठाते नहीं है, तो यहाँ पे आपको कॉल बैक रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ जाता है। ये बोलते हैं कि भाई हम ज़्यादा अच्छी फैसिलिटी हमारे पोस्टपेड कस्टमर्स को देंगे। Jio में मैंने एक चीज़ यहाँ पे हाईलाइट की हुई है, मनचाहा नंबर लिख के। अब ये मनचाहा नंबर क्या है, ये एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है आपको Jio में। इसके अंदर क्या है कि आप अभी जो नंबर यूज़ कर रहे हो या अपनी पसंद की डिजिट का नंबर Jio के पोस्टपेड में आप ले सकते हो, आपको जो मर्जी नंबर चाहिए वो Jio के पोस्टपेड में आपको मिल जाएगा। सेकंड, एयरटेल में एडवांटेज है बेटर स्पीड का। एयरटेल बोलता है कि भाई हमारे जो प्रीपेड कस्टमर्स हैं, जो पहले जैसे कि हम रिचार्ज करके सिम यूज़ करते हैं, पोस्टपेड वालों को उससे थोड़ी सी बेहतर स्पीड मिलती है। बहुत सारे लोगों के मैंने फीडबैक और रिव्यू भी देखे हैं, वहाँ पे भी लोगों ने बोला है कि भाई पोस्टपेड में थोड़ी सी स्पीड की स्टेबिलिटी अच्छी मिलती है एयरटेल के अंदर। Jio के अंदर क्या मिलता है, देखो आपको इंटरनेशनल रोमिंग मिलती है 120 कंट्रीज में फ्री, जहां पे आप लोग कॉल, एसएमएस और हाई स्पीड इंटरनेट यूज कर सकते हो Jio में। ये दोनों के अंदर अलग अलग डिफरेंस है। अब एयरटेल में आपको फैमिली प्लान का ऑप्शन मिल जाता है, Jio में भी आपको फैमिली प्लान का ऑप्शन मिल जाता है। मतलब एक सिम आप लेके उसमें और एड ऑन सिम फैमिली के लिए ले सकते हो, दोनों में आपको फीचर मिल जाता है। और एयरटेल में आपको डेटा रोल ओवर की फैसिलिटी मिल जाती है, Jio में भी आपको डेटा रोल ओवर का ऑप्शन मिल जाता है। लेकिन एयरटेल के जो स्टार्टिंग के प्लान है ना, जैसे कि 399 या 499, वहीं से आपको डेटा रोल ओवर मिल जाता है। लेकिन Jio के जो यहाँ पे सबसे एक्सपेंसिव प्लान है उसमें ही आपको डेटा रोल ओवर का अभी ऑप्शन मिलता है। नो डेटा लिमिट मैंने देखो दोनों के अंदर लिखा हुआ है, इसका मतलब ये है कि जो भी आप प्लान चूज करते हो उसमें आपको एक बारी में डेटा मिल जाता है। आपको जैसे कि डेली का दो जी बी, तीन जी बी ऐसे करके लिमिट नहीं मिलती। प्लान के अंदर जितना डेटा आपको मिलता है उतना चाहे तो आप एक दिन में भी उसको यूज़ कर सकते हो। नीचे मैंने बल्क डेटा लिखा हुआ है, उसका मतलब यही है कि आपको एक ही बार में बल्क में डेटा सारा मिल जाता है। आपको ऐसे नहीं है कि दिन का डेढ़ जी बी लिमिट मिलेगा या दो जी बी मिलेगा, आपको जितना डेटा मिला है उतना आप एक दिन में भी चाहो तो यूज़ कर सकते हो। दोनों के अंदर आपको ओ टी टी कॉम्बोज मिल जाते हैं, जैसे कि Amazon Prime, Netflix, Disney plus, Hotstar के कॉम्प्लीमेंट्री सब्सक्रिप्शंस दोनों के अंदर आपको अवेलेबल मिल जाते हैं। अब दोनों के कॉमन डिसएडवांटेजेस के बारे में बात कर लेते हैं। पहला मैंने लिखा हुआ है expensive is compare to prepaid, ये दोनों में ही है।
एयरटेल और जियो के, देखो दोनों के जो पोस्टपेड प्लान्स है ना, ये थोड़े से महंगे हैं इन दोनों के ही प्रीपेड से। जो हम लोग पहले रिचार्ज करके जो प्रीपेड सिम यूज़ करते हैं उनके प्लान थोड़े से सस्ते हैं, और ये जो पोस्टपेड है उसमें जो डेटा आपको मिलता है ये थोड़ा सा महंगा पड़ता है इन्हीं के प्रीपेड से, दोनों में ही। सेकंड यहाँ पे दोनों में डिसएडवांटेज है, देखो यहाँ पे डेटा जो है वो थोड़ा सा महंगा है। एयरटेल में क्या होता है, जैसे कि आपने प्लान ले लिया एयरटेल में seventy five G B per month वाला, आपने वो मंथ से पहले ही seventy five G B use कर ली, आगे आप यूज़ करोगे ना तो आपका डेटा बंद नहीं होगा। जैसे कि प्रीपेड में क्या होता है, डेटा ख़त्म तो आपका नेट की स्पीड चली जाती है, लेकिन यहाँ पे जो पोस्टपेड होता है उसमें स्पीड नहीं जाती, आपका नेट चलता रहेगा लेकिन आपका बिल में आपके पैसे बढ़ के आ जाएंगे। देखो अगर आप डेटा अपना कंप्लीट करने के बाद और यूज़ करते हो एयरटेल में तो twenty point five rupees पर जीबी यानी कि साढ़े बीस रुपये एक जीबी का आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। वहीं जियो में आपको दस रुपये एक जीबी का एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। एयरटेल में ये ऑलमोस्ट डबल है, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा एयरटेल में एक्सपेंसिव है, जियो में उतना नहीं है। अब नेक्स्ट डिसएडवांटेज मैंने लिखा हुआ है दोनों में नो प्लान फ्लेक्सिबिलिटी। देखो इसका मतलब क्या है, एयरटेल और जियो दोनों में कॉमन है कि आपको प्लान फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलती। जैसे कि क्या होता है, हम प्रीपेड सिम यूज़ करते हैं, उसमें मान लो हमने डेढ़ जी बी रोज का रिचार्ज कर रखा है और हम चाहें हमको तीन जी बी रोज वाला करना है तो हम तुरंत से रिचार्ज डाल के उसको एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन पोस्टपेड में ऐसा नहीं होगा, आपने जो प्लान लिया है वो पहले आप पूरे मंथ यूज़ करोगे, उसके बाद उसका बिल भरने के बाद आप जो है प्लान चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको प्लान फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिलती। नेक्स्ट डिसएडवांटेज है रेगुलर बिल नो ब्रेक, दोनों में ये है। इसका मतलब क्या है, देखो मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं जो अपने सिम में रेगुलर रिचार्ज नहीं करते। जैसे कि स्टूडेंट हो गए, अगर वो कॉलेज या स्कूल जा रहे हैं तो ही रिचार्ज करेंगे, छुट्टियां पड़ गई घर पे तब तक हैं, रिचार्ज नहीं करते। वाईफाई लगाए तो वो यूज़ कर लिया, या घर पे किसी का हॉटस्पॉट ओपन करके वहाँ पे नेट तब यूज़ कर लिया। जब वो वापस से स्कूल कॉलेज या कहीं पे जाएंगे तब रिचार्ज करते हैं, तो उस बीच तक उनको यहाँ पे पैसे नहीं देने होते। लेकिन यहाँ पे पोस्टपेड के अंदर क्या है कि आपने एक बार पोस्टपेड प्लान ले लिया तो आपको रेगुलर मंथली उसके जो बिल है वो यहाँ पे पे करने पड़ेंगे। और नेक्स्ट इन दोनों के अंदर आपको एडिशनल 18% जीएसटी भी देना पड़ता है। जैसे कि 399 या 499 के जो रिचार्ज है, मैं आपको आगे भी रिचार्ज के बारे में बताऊंगा, जो प्लान्स होते हैं पोस्टपेड में वो फाइनल प्राइस नहीं है, उसके अंदर 18% और जीएसटी इंक्लूड होके आता है, तो मतलब आपके प्लान की जो प्राइस है वो और थोड़ी सी महंगी हो जाती है और बढ़ जाती है। तो ये भी इसके अंदर एक डिसएडवांटेज है। और लास्ट डिसएडवांटेज मैंने लिखा हुआ है, देखो बिल शॉक्स। ये पोस्टपेड का एक बड़ा डिसएडवांटेज होता है कि आपको बिल शॉक कर सकता है। मतलब कि देखो इसमें क्या होता है कि भाई आपको जो डेटा मिलता है वो आप यूज़ कर लेते हो, उसके बाद अगर आप नेट यूज़ करोगे तो एयरटेल में एक जीबी का बीस रुपये के आसपास आपको देना पड़ेगा और जियो में यहाँ पे आपको दस रुपये के आसपास देना पड़ेगा। अब आप अगर अपना डेटा मंथ से पहले ही पूरा यूज़ कर लेते हो और उसके बाद मान लो आपने एयरटेल में यहाँ पे पचास जी बी और यूज़ कर लिया तो आपका एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा बिल आएगा और वहीं Jio में आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा बिल आएगा। पोस्टपेड के अंदर ये एक डिसएडवांटेज होता है। अब ये तो हो गए दोनों के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के किसके अंदर क्या कुछ मिलता है। अब इन दोनों के प्लान को भी कंपेयर कर लेते हैं, दोनों का प्लान कंपैरिजन देख लेते हैं। देखो सबसे पहले प्लान कंपैरिजन के अंदर ये 299 का प्लान है, ये यहाँ पे Jio का प्लान है, क्योंकि एयरटेल में 299 से प्लान नहीं स्टार्ट होता, सबसे जो कम का प्लान है वो Jio में है 299 का। अब इसके अंदर क्या देखने के लिए मिलता है, देखो टोटल थर्टी जीबी डेटा आपको पूरे मंथ के लिए देखने के लिए मिल जाता है 299 के प्लान में Jio के अंदर। 100 S M S per day, unlimited call यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। लिखा हुआ है कि थर्टी जी बी यूज़ करने के बाद आप डेटा यूज़ करोगे तो टेन रुपये पर जी बी का आपको चार्ज बाद में लगेगा। यहाँ पे आपको अनलिमिटेड फाइव जी का भी ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि अभी Jio में अनलिमिटेड फाइव जी मिलता है तो यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। अब नेक्स्ट दोनों के अंदर देखो कॉमन प्लान है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, लेफ्ट में एयरटेल है, राइट में यहाँ पे Jio है। एयरटेल में थ्री नाइन्टी नाइन में आपको देखो फोर्टी जी बी डेटा मिलता है यहाँ पे और साथ में रोल ओवर की फैसिलिटी मिलती है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, एयरटेल के स्टार्टिंग के प्लान से ही आपको डेटा रोल ओवर की फैसिलिटी मिल जाती है, वहीं Jio में ये आपको इसके टॉप वाले प्लान में मिलती है। तो एयरटेल में थ्री नाइन्टी नाइन में आपको फोर्टी जी बी डेटा मिलता है, hundred S M S per day, unlimited calls आपको मिलते हैं। वहीं Jio में थ्री नाइन्टी नाइन में आपको देखो यहाँ पे सेवेंटी फाइव जी बी डेटा मिलता है, एयरटेल से काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि इसको यूज़ करने के बाद आपको एक जी बी का दस रुपये एक्स्ट्रा यहाँ पे देने पड़ेंगे। यहाँ पे आपको एड ऑन फैसिलिटी मिल जाती है, मतलब थ्री एड ऑन सिम आप ले सकते हैं इस वाले प्लान में ही Jio के। और इसके साथ में आपको unlimited call hundred S M S per day यहाँ पे भी आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट दोनों में कॉमन प्लान है फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ का। देखो एयरटेल में आपको एक रेगुलर सिम मिलती है, साथ में आप एक एड ऑन सिम ले सकते हो। इसमें आपको सेवेंटी फाइव जी बी डेटा मिलता है, आपको hundred S M S per day और अनलिमिटेड यहाँ पे आपको मिलती है यहाँ पे कॉलिंग का ऑप्शन। और साथ ही में देखो यहाँ पे आपको अमेजॉन प्राइम का भी सब्सक्रिप्शन मिल जाता है और यहाँ पे एयरटेल की जो विंक म्यूजिक ऐप है वो उसका भी एक्सेस आपको इसके साथ में मिल जाता है। वहीं Jio के फाइव नाइन्टी नाइन वाले प्लान में देखो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड डेटा मिलता है, यहाँ पे कोई एड ऑन का ऑप्शन नहीं है, मतलब यहाँ पे आप कोई दूसरी सिम तो नहीं ले सकते, लेकिन एक सिम पे आप अनलिमिटेड डेटा यूज़ कर सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छा प्लान है Jio के अंदर, ऐसा भी कि भाई जहाँ पे आप पाँच सौ निन्यानवे रुपये मंथली दो और उसके बाद में कितना भी इंटरनेट यूज़ करो। तो ये मुझे इसका एक काफ़ी अच्छा प्लान लगा कि यहाँ पे डेटा की कोई लिमिट नहीं है, अनलिमिटेड डेटा इसके अंदर आपको मिलने वाला है और साथ में unlimited call hundred S M S per day वाली फैसिलिटी यहाँ पे आपको मिलेगी। अब नेक्स्ट देखो जो प्लान है एयरटेल में है ट्रिपल नाइन यानी कि नौ सौ निन्यानवे का और Jio में है छह सौ निन्यानवे का। प्लान के प्राइस में काफ़ी डिफरेंस है, लेकिन दोनों में जो डेटा मिलता है, जो चीज़ें मिलते हैं वो काफ़ी हद तक सेम है। देखो एयरटेल में आपको हंड्रेड जी बी डेटा मिलता है, S M S hundred Per day, unlimited calling, Amazon Prime मिलता है। लेकिन वहीं देखो Jio में सिर्फ आप छः सौ निन्यानवे दोगे आपको हंड्रेड जी बी डेटा मिलेगा। इतना डेटा एयरटेल में एक हज़ार रुपये देने पे आपको मिल रहा था और Jio में यहाँ पे सात सौ रुपये में, यानी कि तीन सौ रुपये का दोनों के अंदर डिफरेंस है। एयरटेल में आपको एक रेगुलर सिम मिलेगी, तीन एड ऑन सिम ले सकते हैं। वहीं आप Jio के अंदर भी तीन एड ऑन सिम ले सकते हो सिर्फ छः सौ निन्यानवे वाले प्लान में। और यहाँ पे आपको अनलिमिटेड कॉलिंग और 100 एसएमएस पर डे का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर आपको नेटफ्लिक्स का बेसिक और अमेजॉन प्राइम की जो वीडियोस है उसका भी फीचर आपको मिल जाएगा Jio के इस 699 वाले प्लान में। अब यहाँ पे इन दोनों में तीन सौ रुपये का डिफरेंस मिलता है प्लान में, लेकिन दोनों के अंदर जो बेनिफिट है वो सेम मिलते हैं। इससे पता चलता है कि भाई Jio काफ़ी सस्ता है यहाँ पे एयरटेल से। अब नेक्स्ट जो प्लान है देखो वो इलेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, ये एयरटेल में, Jio में इलेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का कोई प्लान नहीं है। एयरटेल में क्या मिलता है, इलेवन नाइन्टी नाइन में आपको एक रेगुलर सिम, तीन एड ऑन सिम आप इसके अंदर ले सकते हैं। आपको एक सौ पचास जी बी डेटा मिलता है, रोल ओवर की फैसिलिटी मिलती है, हंड्रेड एस एम एस पर डे और यहाँ पे आपको अनलिमिटेड कॉलिंग, अमेजॉन प्राइम और नेटफ्लिक्स, डिज्नी प्लस हॉटस्टार की फैसिलिटी आपको इस प्लान के अंदर मिल जाती है। इसके अंदर एक्स्ट्रा ये है कि यहाँ पे आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार और नेटफ्लिक्स भी ऐड हो जाते हैं एयरटेल के इस इलेवन नाइन्टी नाइन वाले प्लान में। अब लास्ट दोनों के अंदर जो प्लान है वो है फोर्टीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के, यानी कि लगभग पंद्रह सौ रुपये का दोनों का प्लान है। देखो एयरटेल में एक सिम मिलती है, चार आप इसके अंदर एड ऑन सिम ले सकते हो, टू हंड्रेड जी बी डेटा आपको मिलता है, hundred S M S per day, unlimited voice calling और आपको अमेजॉन प्राइम, नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार का ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है कॉम्प्लीमेंट्री। और यही Jio में आपको देखो यहाँ पे थ्री हंड्रेड जी बी यानी कि सौ जी बी एक्स्ट्रा मिलता है एयरटेल से, और यहाँ पे आपको देखो फाइव हंड्रेड जी बी तक का रोल ओवर मिल जाता है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि Jio के टॉप वाले प्लान में ही आपको डेटा रोल ओवर की फैसिलिटी मिलती है, एयरटेल में आपको स्टार्टिंग से ये फैसिलिटी मिलने लग जाती है। तो Jio में आपको फाइव हंड्रेड जी बी रोल ओवर, यहाँ पे फैमिली प्लान के लिए एन ए लिखा हुआ है, नॉट अवेलेबल है। अब ये आप जब प्लान लोगे तभी आपको पता चलेगा कि इसके अंदर एड ऑन सिम होंगे या नहीं होंगे। आई थिंक होंगे ज़रूर, अब लेकिन ये आपको तभी पता चलेगा कंफर्म जब आप ये वाला प्लान लेने जाओगे या जब आप एयरटेल Jio का जो पोस्ट पेड सिम है वो लोगे तब आपको पता चलेगा। हंड्रेड एस एम एस, नेटफ्लिक्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा, अमेजॉन प्राइम यहाँ पे आपको इसके अंदर भी मिल जाएगा, हॉटस्टार यहाँ पे नहीं मिलता, वो एयरटेल के अंदर आपको मिलेगा। अब इन दोनों के एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस के साथ में हमने प्लान भी कंपेयर करके देख लिया कि भाई किसके प्लान में क्या मिलता है, किसके प्लान चीप है, किसके महंगे हैं। अभी एंड में आ जाते हैं कि भाई इन दोनों में से कौन सा बेहतर है। मैंने लिखा भी हुआ है कि which is better. देखो यहाँ पे चार पॉइंट्स जाते हैं Jio की तरफ, एक आता है सिर्फ एयरटेल की तरफ। देखो Jio के पोस्टपेड जो प्लान है वो यहाँ पे 299 से स्टार्ट हो जाते हैं, एयरटेल में 299 का कोई प्लान नहीं है, तो यहाँ पे पॉइंट जाता है Jio की तरफ, फर्स्ट एडवांटेज।
सेकंड यहाँ पे देखो jio postpaid plan जो है वो चीपर है Airtel postpaid plan से, जैसा कि अभी हमने देखा कि जियो वाले जो प्लान है वो थोड़े सस्ते हैं एयरटेल से। वहीं एयरटेल के अंदर एक बेनिफिट जाता है कि भाई यहाँ पे एयरटेल में डेटा रोल ओवर की जो फैसिलिटी है वो आपको स्टार्टिंग के प्लान से ही मिल जाती है, लेकिन वहीं जियो में ये फैसिलिटी इसके टॉप वाले प्लान में मिलती है। लेकिन नेक्स्ट एक बेनिफिट फिर जाता है जियो की तरफ की, जियो में अनलिमिटेड डेटा मिल जाता है आपको 599 वाले प्लान में। एक प्लान है जियो में 599 का, जिसके बारे में अभी हमने बात की थी कि पाँच सौ निन्यानवे पर मंथ का रिचार्ज लो, जिसमें अनलिमिटेड आप डाटा यूज़ कर सकते हो, आपको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ऐसा प्लान एयरटेल में नहीं है, तो बेनिफिट जाता है जियो की तरफ। लास्ट यहाँ पे देखो जियो के जो डेटा चार्जेस हैं वो चीपर हैं एयरटेल से। जैसे कि मैंने दिखाया था आपको कि नेट आप पूरा यूज़ कर लेते हो, लिमिट जितनी आपको मिलती है जो प्लान आप लेते हो उसके बाद में एयरटेल में एक जीबी का बीस रुपये के आसपास में आपको एक्स्ट्रा देना पड़ता है, वहीं जियो में दस रुपये लगता है। ऑलमोस्ट हाफ है जियो का जो प्राइस है वो एयरटेल से। तो यहाँ पे दोनों में बेहतर निकल के आता है जियो, आपके लिए jio postpaid यहाँ पे बेहतर हो सकता है एयरटेल से। अब एक और आपका सवाल हो सकता है कि भाई इन दोनों में स्पीड किसकी बेहतर रहती है। देखो एयरटेल और जियो दोनों ही बहुत अच्छे हैं, दोनों में आपको अच्छी स्पीड मिल जाती है, डिपेंड करता है अलग-अलग सिटीज़ में, कहीं पे जियो में ज़्यादा स्पीड आ जाती है, कहीं पे एयरटेल पे ज़्यादा स्पीड आ जाती है। स्पीड के मामले में दोनों अच्छे हैं। बाकी सारी चीज़ें हमने कंपेयर करके देख ली, प्लान, एडवांटेज, डिसएडवांटेज सब जान लिए हैं। होपफुली आपको वीडियो समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। मेरे अकॉर्डिंग जियो यहाँ पे बेहतर है एयरटेल से पोस्टपेड के मामले में, जैसा कि हमने सारे डेटा को देखा, सारी चीज़ों को कंपेयर किया। बाकी डिसीजन आपका है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना इस तरह के और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी भाई फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब के लिए thank you, bye bye.